हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो b.ed फर्स्ट ईयर और b.ed सेकंड ईयर को लेकर के जो है दो यूनिवर्सिटी से एक अपडेट आई है परीक्षा को लेकर के। जैसा कि आपको पता है कि किसी भी यूनिवर्सिटी से कोई भी अपडेट आती है b.ed को लेकर के, तो इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को सूचित किया जाता है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आप पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको भी पता है कि पिछले एक हफ्ते से किसी ना किसी यूनिवर्सिटी से डेली कुछ ना कुछ अपडेट आती रहती है। कल जो है अवध यूनिवर्सिटी से अपडेट आई थी कि उसका परीक्षा फॉर्म भरा जा रहा है। आज जो है csjmu से जो है अपडेट है, साथ ही साथ जो है रज्जू भैया से भी अपडेट है। और हम बात करेंगे आज rrb ntpc के answer key जो कि जारी कर दी गई है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो देर बिल्कुल भी नहीं करते हैं, स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो को। लेकिन जो भी साथी चैनल पर नए हैं, पहले तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिएगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम सभी को बता दें कि जो भी छात्र यहाँ पर जैब और कैप की तैयारी करते हैं, उन सभी लोगों के लिए ऑलिव बोर्ड की तरफ से बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट जो है यहाँ पर लेकर आया गया है, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। पीपीबी, एएफबी, एलआरबी के पंद्रह मॉक टेस्ट हैं जो कि एकदम से लेटेस्ट पैटर्न पर बेस हैं। डिटेल सोल्यूशन मिलेगा और आपको एनालिसिस मिलेगा। साथ ही साथ आपको ये पता लगेगा कि पूरी इंडिया में, ऑल इंडिया में आपका स्थान क्या है। एक सौ बीस क्वेश्चन सौ मार्क्स के और एक सौ बीस मिनट के क्वेश्चन होंगे। बिल्कुल फ्री है, इसको अटेम्प्ट करिए। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। सही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को आप क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपनी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालकर आपको स्टार्ट मॉक टेस्ट पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप स्टार्ट मॉक टेस्ट पर क्लिक करेंगे, आपको यहां पर नीचे चले आना है और नीचे आप पर आपको चलिए तो नोटिस आपके सामने है, छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय बाईस जून यानी आज ही इस नोटिस को जो है जारी किया गया है। इसमें लिखा है कि एतद द्वारा आदेशानुसार अवगत कराना है कि विश्वविद्यालय से संबद्ध विधि महाविद्यालयों में एलएलबी एवं बीएलएलबी की विषम सेमेस्टर तथा b.ed एवं एमएड द्वितीय वर्ष की परीक्षाएं क्रमशः पच्चीस जून तथा चार तथा दिनांक चार जुलाई से प्रस्तावित थी। उक्त परीक्षाओं की तिथि को विस्तारित करते हुए b.ed एवं एमएड द्वितीय वर्ष की परीक्षाएं दिनांक एक जुलाई दो हज़ार बाईस से तथा एलएलबी और बीएलएलबी की विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं चौदह जुलाई से संलग्न संशोधित परीक्षा कार्यक्रमानुसार जो है संपन्न कराई जाएगी। तो जो csjmu है उसकी परीक्षा तिथि में जो है बदलाव कर दिया गया है, उसकी डेट को जो है यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया गया है और अब जो पूरा का पूरा कार्यक्रम है यहाँ पर बता दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर b.ed प्रथम वर्ष की अगर बात करें तो यहाँ पर नीचे लिखा है कि इसके साथ यह भी सूची है कि b.ed एवं एमएड सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस के प्रथम वर्ष के द्वितीय सेमेस्टर, बीपीएड एवं एमपीएड सम सेमेस्टर की परीक्षाएं दिनांक आठ जुलाई दो हज़ार बाईस से संलग्न परीक्षा कार्यक्रमानुसार जो है संपन्न कराई जाएगी। यहाँ पर नीचे कार्यक्रम भी पूरा का पूरा दे दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर हम बात करते हैं रिवाइज्ड एग्जाम शेड्यूल दो हज़ार इक्कीस बाईस की, तो b.ed सेकंड ईयर का यहाँ पर एक जुलाई से परीक्षा होगी, दो जुलाई को परीक्षा है, चार जुलाई को हो और सात जुलाई के हो। वहीं पर एमएड की आप बात कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपको ये नोटिस चाहिए तो मैं telegram group पर डाल दूंगा, आप वहां से जाकर इस पूरी की पूरी नोटिस को आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम b.ed फर्स्ट ईयर की बात करते हैं सेकंड सेमेस्टर की, तो आठ जुलाई को पेपर है, आठ जुलाई दो हज़ार बाईस, आठ जुलाई दो हज़ार बाईस, यानी पूरे पूरे पेपर यहाँ पर दिए गए हैं। Group A, group B, group C, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ।
वहीं पर हम बात करते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि रज्जू भैया यूनिवर्सिटी से। आपको पता है कि जो रज्जू भैया यूनिवर्सिटी है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो है इस समय परीक्षा को कराने के मामले में। तो वहाँ पर छात्रों ने जो है ज्ञापन वगैरह दिया है, उसके बारे में भी अपडेट है। बीएड का सत्र विलंब होने से छात्रों का प्रदर्शन, बीएड 2020-22 का सत्र विलंब होने से आक्रोशित छात्र सोमवार को प्रोफेसर राजेंद्र प्रसाद रज्जू भैया राज्य विश्वविद्यालय के प्रांगण में धरना प्रदर्शन किया। कुलपति को संबोधित एक ज्ञापन सौंपते हुए पाठ्यक्रम को, को जो है शीघ्र पूर्ण कराने की मांग की है। राज्य विश्वविद्यालय से संबंधित महाविद्यालय के बीएड के छात्रों का 2020-22 सत्र काफी विलंब से चल रहा है। इसे लेकर पिछले कई दिनों से छात्रों में नाराजगी थी। सोमवार को बड़ी संख्या में छात्र विश्वविद्यालय परिसर में एकत्र होकर नारेबाजी करते हुए धरने पर बैठ गए। कुलपति की अनुपस्थिति में छात्रों ने कुलपति को संबोधित ज्ञापन परीक्षा नियंत्रक कुलदीप सिंह को सौंपा। ज्ञापन में कहा गया कि बीएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के 19 माह बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा भी पूर्ण नहीं हो सकी है। न ही विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षा तिथि निर्धारित की गई है, जिससे यह पाठ्यक्रम तीन साल से तीन साल में पूर्ण होने का अंदेशा बन गया है, जबकि अन्य विश्वविद्यालयों में चौथे सेमेस्टर की परीक्षा की तिथि घोषित हो चुकी है। छात्रों ने इस पाठ्यक्रम को अगस्त तक पूर्ण कराने की जो है मांग की है। तो यहाँ पर बड़ी अपडेट है, जैसा कि आपको पता है कि इस समय रज्जू भैया यूनिवर्सिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा पीछे चल रही है परीक्षा कराने के मामले में। अभी वहाँ पर थर्ड सेमेस्टर का भी परीक्षा कार्यक्रम घोषित नहीं हुआ है और तकरीबन 19 महीने जो है यहाँ पर हो चुके हैं। तो इन दो यूनिवर्सिटी से एक बड़ी खबर आई है, एक csjmu से और एक रज्जू भैया यूनिवर्सिटी से। बाकी किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर कोई अपडेट आती है तो इस चैनल के माध्यम से आपको सूचित किया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं rrb ntpc की answer key के बारे में। ये हमने जो है आरआरबी इलाहाबाद का जो है मैंने खोला है यहाँ पर साइट पर, और यहाँ पर जो है आपकी आंसर सीट जो है वो यहाँ पर डाल दी गई है 22 जून 2022 को। और यहाँ पर लिखा गया है कि click to view CBT two question paper response and keys, यानी तकरीबन हर एक जोन का यहाँ पर जो है डाल दिया गया है। आप लोग अपने अपने जोन पर जाकर इसको चूज कर सकते हैं। लेकिन अभी जो है सर्वर का इशू चल रहा है, जैसे कि मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ तो कुछ इस प्रकार का निकल कर आ रहा है कि too many users are connected, तो इसलिए अभी ये ओपन नहीं हो रहा है। तो थोड़ा सा आपको समय लेना होगा, उसके बाद ये आपका ओपन हो जाएगा और आप इसको देख सकते हैं। तो फाइनली ये है कि आरआरबी अपना काम बहुत तेजी से कर रहा है और आपकी आंसर सीट भी जारी हो गई है, जल्द ही आपका रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। तो ये रही आज की अपडेट। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।